सुप्रभात बच्चों, आज हम लोग वर्ग चार, अध्याय दो, सच्ची मित्रता कहानी का अध्ययन करेंगे। इसमें कैसे अपने दोस्त की जान की रक्षा दूसरा दोस्त करता है, इसी का अध्ययन इस कहानी में करेंगे। यह एक प्राचीन यूनानी लोक कथा है। इस पाठ में लेखक ने पीथियस और दामन की सच्ची मित्रता का वर्णन किया है। आओ अपने मित्र के लिए अपनी जान न्यौछावर कर देने वाले दो मित्रों की कहानी पढ़ें। यूनान की सभ्यता काफ़ी पुरानी है। यूरोप के देशों में यहीं से ज्ञान विज्ञान फैला है। अरस्तु, प्लेटो जैसे महान विद्वान उसी देश में पैदा हुए थे। एथेंस यूनान की राजधानी थी। एथेंस में दो मित्र रहते थे, पीथियस और दामन। दोनों बहादुर और नेक दिल थे। किसी बात पर बादशाह दामन से नाराज़ हो गया और उसे फांसी का दंड दे दिया। दामन ने अपने बीवी बच्चों से मिलने के लिए एक दिन का समय मांगा। बादशाह बिना जमानत के उसे छोड़ना नहीं चाहता था। जब यह समाचार पीथियस को मिला तो वह दौड़ कर आया। पीथियस ने दामन की जमानत दे दी और उसकी जगह स्वयं बंदी गृह में बंद हो गया। उस समय ऐसा ही नियम था। बच्चों, पीथियस और दामन बहुत अच्छे व्यक्ति थे। वह अत्यंत ताकतवर, बहादुर एवं साहसी व्यक्ति थे। एक दिन उस देश का राजा किसी कारणवश दामन से नाराज़ हो गया और उसे तुरंत फांसी की सज़ा दे दी। अब राजा सज़ा सुनकर दामन से सज़ा सुनकर दामन घबरा गया और राजा से अपने परिवार से एक बार मिलने की विनती की, लेकिन राजा उसे बिना जमानत के नहीं छोड़ना चाहता था, क्योंकि राजा को ऐसा लगता था कि दामन एक बार यहाँ से जाएगा तो फिर वापस नहीं आएगा। इसलिए विश्वास के तौर पर ऐसी वस्तु अपने पास रखना चाहता था कि दामन अपने परिवार से मिलकर वापस आ जाए। जब यह खबर उसका मित्र पीथियस ने सुना तो वह राजा के पास आकर बोला, मैं आपके जेल में जमानत के रूप में रहूँगा और पीथियस को जाने दीजिए। पुराने ज़माने में ऐसा ही होता था। दामन नियत समय पर नहीं लौटा, इसलिए उस समय के कानून के अनुसार पीथियस को फांसी पर चढ़ने के लिए तैयार होना पड़ा। उसने अपने मन में कहा, निश्चित ही दामन के साथ कोई दुर्घटना घटी है या वह बीमार हो गया है, नहीं तो अब तक वह अवश्य पहुँचा, पहुँच जाता।
ज्यों ही पीथियस फांसी के तख्ते पर चढ़ने के लिए तैयार हुआ, दामन घोड़ा दौड़ाता आ पहुँचा। उसका पहला घोड़ा पहुँचने से पहले ही थक कर मर गया था। दूसरा घोड़ा खोजने में उसको बहुत समय लग गया। बड़ी मुश्किल से उसे एक साधारण घोड़ा मिला, जिस पर चढ़कर वह फांसी की जगह ठीक समय पर पहुँच गया। दामन अब सही समय पर नहीं पहुँचा, तब नियम के अनुसार पीथियस को फांसी के लिए तैयार किया गया और उसे तैयार होना पड़ा। और पीथियस मन ही मन में सोच भी रहा था कि दामन ज़रूर किसी परेशानी में फंस गया होगा, इसलिए समय पर नहीं पहुँच सका, नहीं तो इस मुश्किल समय में वह ज़रूर पहुँचता। जैसे ही पीथियस को फांसी के फंदे तक ले गया गया, वैसे ही दामन घोड़ा लेकर पहुँच गया। उसे दे उसे देर इसलिए हो गया था क्योंकि उसका पहला घोड़ा थक कर बीमार होकर मर गया था और दूसरा घोड़ा उसे जल्दी नहीं मिल रहा था। फिर भी सभी परेशानियों का सामना करते हुए वह सही समय पर अपने मित्र को बचाने के लिए पहुँच गया। दामन के वापस आ जाने पर पीथियस जरा भी खुश नहीं हुआ। वह मित्र के लिए अपने प्राण न्यौछावर करना चाहता था। दामन विवाहित था और उसके बाल बच्चे थे जिन्हें वह बेहद प्यार करता था। पीथियस अविवाहित था। फांसी के लिए दोनों तर्क वितर्क करने लगे और लड़ने झगड़ने लगे। दामन के वापस आने पर पीथियस खुश नहीं हुआ। वह अपने दोस्त को बचाने के लिए अपनी जान देना चाहता था, क्योंकि दामन की दामन शादीशुदा था, उसका बाल बच्चा का देखभाल कौन करता और पीथियस तो शादीशुदा नहीं था, इसी कारण वह अपना प्राण देना चाहता था। इसके लिए दोनों में बहस होते होते आपस में वे लड़ने लगे। राजा ने मित्रता की ऐसी मिसाल पहले कभी नहीं देखी थी। कुछ देर तक वह दोनों को मंत्रमुग्ध देखता रहा, फिर अपने आसन से उतरकर उन दोनों के पास आया और बोला, मित्रता की ऐसी मिसाल मुझे आज तक नहीं देखने को मिली, न ही सुनने को। आप दोनों में से किसी को मरना नहीं होगा। यदि आप दोनों चाहें तो मेरे दोस्त बन जाएँ। राजा ने दोनों की मित्रता देखकर उन पर मोहित हो गया और कहा, ऐसी दोस्ती का उदाहरण मैंने आज तक नहीं देखा, इसलिए मैं किसी को फांसी पर नहीं चढ़ाऊँगा।
पीथियस और दामन ने बादशाह का हाथ चूमकर उनसे दोस्ती कर ली। पीथियस बहुत बहादुर था, उसकी वीरता की अनेक कहानियाँ हैं। इन दोनों मित्रों की दोस्ती से राजा की शक्ति बहुत बढ़ गई। राजा ने उनको अपने दरबार में ऊँचे से ऊँचा पद देना चाहा, लेकिन दोनों ने इनकार कर दिया। उन्होंने विनम्रता से कहा, हम लोग मित्र ही बने रहें तो अच्छा होगा। मित्रता और चाकरी दोनों को साथ निभाना कठिन है। पीथियस और दामन ने बादशाह से खुशी खुशी हाथ मिलाया, दोस्ती कर ली और राजा उन्हें अपने दरबार में ऊँचा पद देना चाहता था, लेकिन दोनों ने प्रेम पूर्वक मना कर दिया, क्योंकि मित्रता एवं नौकरी एक साथ निभाने में बहुत परेशानियाँ होती, इसलिए उन्होंने राजा के लिए केवल मित्र बनना अधिक पसंद किया। बच्चों, इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि किसी भी विपत्ति या संकट के समय जो हमारा साथ दे वही हमारा सच्चा मित्र है। जैसे दामन और पिथियस थे, जो अपने मित्र के को बचाने के लिए अपना प्राण न्यौछावर करने के लिए तैयार हो गया। बच्चों, इस कहानी को आप बार बार पढ़ें एवं इसका शब्दार्थ याद करें। धन्यवाद।